सो हे गाइस, welcome है आप सभी का आज के इस नए वीडियो में। So guys, Jharkhand staff selection commission की तरफ से एक और बड़ी वैकेंसी आ चुकी है। यह जो वैकेंसी है आप देख सकते हैं Jharkhand laboratory assistant competitive examination 2022 के लिए होने वाली है, जिसके लिए आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि इस वीडियो में हम बात करेंगे कि इस रिक्वायरमेंट में यदि आप एलिजिबल हो एंड इंटरेस्टेड हो तो आप ऑनलाइन फॉर्म फिलअप कैसे कर सकते हो, जिसका कंप्लीट प्रोसीजर इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं। इससे पहले मैं आपको बता दूं कि इस रिक्वायरमेंट से जुड़ी आपकी क्या एलिजिबिलिटी, क्या क्राइटेरिया होने वाली है, क्या एग्जाम प्रोसीजर होगा, इस topic पर मैंने कंप्लीट वीडियो बना रखा है। आप सिंपली हमारे चैनल पर विजिट करोगे तो आपको यहाँ पर यह वीडियो देखने को मिल जाएगा, Jharkhand Lab Assistant vacancy 2022। इसमें मैंने Notification के कंप्लीट जानकारी दे दी है, जिसके मदद से आप जान सकते हो कि इस रिक्वायरमेंट के लिए आपकी क्या एलिजिबिलिटी, क्या क्राइटेरिया होने वाली है। तो यदि आप जानना चाहते हो तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी और ऊपर आई बटन में भी मैं उस वीडियो का लिंक दे दूंगा, जाकर के आप वॉच कर सकते हो। सो चलिए अब हम बात करते हैं कि इस रिक्वायरमेंट के लिए आप ऑनलाइन अप्लाई कैसे कर सकते हैं। सो इससे पहले यदि आप इस चैनल पर नए हो तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन में ऑल को प्रेस कर लीजिएगा, ताकि इसी प्रकार की इन्फॉर्मेशनल वीडियोज़ आपको समय समय पर मिलती रहे। सो गाइस, इस रिक्वायरमेंट में ऑनलाइन अप्लाई करने के लिए आपको JSSC की ऑफिशियल वेबसाइट पर आना होगा। आने के बाद नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे, एप्लीकेशन फॉर्म्स ऑप्शन में इस ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर एप्लीकेशन फॉर्म में फर्स्ट ऑप्शन मिल जाएगा JLACE 2022। इसके बगल में अप्लाई नाउ ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे। एक्सटर्नल पेज आपका ओपन होगा, ओके ऑप्शन पर क्लिक कर लीजिएगा। Then आपका यह इंटरफेस ओपन हो जाएगा। इस वेबसाइट का लिंक भी आपको डायरेक्ट डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जाकर के क्लिक करके इस वेबसाइट पर रिडायरेक्ट हो सकते हो। इसके इंपॉर्टेंट डेट्स की बात करते हैं तो आपको यहाँ पर जानकारी मिल जाएगी, जिसमें आप देख सकते हैं ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो चुका है 29/8/2022 से और आप इसके लिए लास्ट अप्लाई कर सकते हैं 28/9/2022 के रात तक। बाकी आपका यहाँ पर पेमेंट कर सकते हो 30/9/2022 तक। आप यहाँ पर फोटो सिग्नेचर और अपना एप्लीकेशन प्रिंट कर सकते हो 2/10/2022 तक। बाकी आपको एप्लीकेशन एडिट करना है तो आप 3/10/2022 तक से 6/10/2022 तक यहाँ पर कर सकते हो। पेमेंट की बात करें तो जनरल, EWS और EBC 1, EBC 2 के लिए सौ रुपये का पेमेंट रखा गया, SC ST candidate के लिए पचास रुपये का पेमेंट रखा गया और PH candidate के लिए कोई पेमेंट नहीं है, फ्री में अप्लाई कर सकते हैं। गाइज, इसके डेट एक्सटेंड भी हो सकते हैं, अगर आपका डेट बढ़ाया जाता है तो इसके बाद आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में आपको जानकारी मिल जाएगी। यदि डेट इससे आगे आप इस वीडियो को वॉच कर रहे हो तो एक बार डिस्क्रिप्शन को वॉच कर लीजिएगा। अपडेट होती है, डेट एक्सटेंड होता है तो आपको डिस्क्रिप्शन में जानकारी मिल जाएगी। सो चलिए अब हम बात करते हैं इस रिक्वायरमेंट के लिए आप ऑनलाइन अप्लाई कैसे कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको अप्लाई ऑनलाइन इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। आपका पेज जो है इस प्रकार से ओपन हो जाएगा। आपको यहाँ पर कुछ बेसिक डिटेल फिल करनी है, स्टेप बाय स्टेप बात करते हैं। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं कि आप किस पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हो। आपको यहाँ पर तीन ऑप्शन मिल जाएंगे, तीनों ही के बारे में क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होने वाली है, एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या रहेगी, उसके बारे में मैंने आपको Notification में बता दिया। वह वीडियो आपको ऊपर आई बटन में जाकर के वॉच कर सकते हो।
सो आपको यहाँ तीन ऑप्शन मिल जाएंगे, लैब असिस्टेंट फिजिक्स में, लैब असिस्टेंट केमिस्ट्री या फिर लैब असिस्टेंट बायोलॉजी। आप किसके लिए अप्लाई करना चाहते हो आप अपने अकॉर्डिंग सेलेक्ट करोगे। जैसे हम केमिस्ट्री के लिए अप्लाई करना चाहते हो तो केमिस्ट्री ऑप्शन सेलेक्ट कर लेते हैं। देन आपको यहाँ देखने को मिलेगा इंडियन सिटीजन हो, सिंपल यहाँ यस ऑप्शन को सेलेक्ट कर लोगे। देन आपका जो भी नेम होगा आपको अपना पूरा नेम इस बॉक्स में फिल कर लेना है जो आपके मैट्रिक के सर्टिफिकेट में देखने को मिलता है। देन आपको यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करना है, जिसमें आप कैलेंडर की मदद से आप इजीली अपने डेट ऑफ बर्थ को सेलेक्ट कर सकते हो, जिसमें सबसे पहले ईयर सेलेक्ट करोगे, देन मंथ सेलेक्ट करोगे, देन आप डे को सेलेक्ट कर लोगे। यहाँ पर आपको फादर नेम देने हैं तो फादर नेम यहाँ पर फिल कर लोगे, मदर नेम आप यहाँ पर फिल कर लोगे। देन जेंडर सेक्शन आपको यहाँ मिल जाएगा, तो आप अपनी मेल फीमेल जो भी जेंडर है सेलेक्ट कर लोगे। मैरिटल स्टेटस, आप मैरिड हो अनमैरिड हो वो आप अपने अकॉर्डिंग ऑप्शन की मदद से सेलेक्ट करोगे। देन यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा यदि आप लोकल रेसिडेंट ऑफ झारखंड हो, यानी झारखंड का आपके पास रेजिडेंट सर्टिफिकेट है तो आप यहाँ पर यस ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे। देन आपका एक अलग ऑप्शन ओपन हो जाएगा जिसके बारे में यहाँ पर आप देख सकते हैं, जिसमें आपको यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट कौन सा है आपका जहाँ पर आपका रेसिडेंट सर्टिफिकेट है जिसका, तो वो आप अपने अकॉर्डिंग सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पर आपको अपने सर्टिफिकेट नंबर देना होगा। देन यहाँ पर आपको कौन अथॉरिटी ने इशू किया था, जिसमें एस डी ओ, डी सी या फिर सी ओ ने इशू किया था, वो आप अपने अकॉर्डिंग ऑप्शन की मदद से सेलेक्ट करोगे। यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा कि आपका सर्टिफिकेट किस डेट को इशू किया गया था, तो वो आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे जो भी डेट को आपका सर्टिफिकेट इशू किया गया था। ये सारी डिटेल जो है आपके रेसिडेंट सर्टिफिकेट में भी मिल जाएगी, जाकर के चेकआउट कर सकते हो। यहाँ पर आपको एक बात ध्यान रखना है कि आपने मैट्रिक और इंटरमीडिएट दोनों ही झारखंड के कोई भी स्कूल से या इंस्टीट्यूट से किया हुआ होना चाहिए, तो आप इसके लिए जनरली यस ऑप्शन पे क्लिक करोगे। आप यहाँ पर नो तभी कर सकते हो जब आप झारखंड स्टेट के किसी भी रिजर्वेशन कैटेगरी का आप बेनिफिट ले रहे हो, तो आप यहाँ पर नो कर सकते हो, अदरवाइज आपको यहाँ यस ही करना होगा। देन आपको यहाँ रिजर्वेशन कैटेगरी मिल जाएगी, आपकी रिजर्वेशन कैटेगरी क्या है वो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं, जिसमें general, S C, S T, E B C one, B C two और ई डब्ल्यू एस के ऑप्शंस मिल जाते हैं, तो आप अपने अकॉर्डिंग सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पर एक्स सर्विस मैन हो, आर्मी, एयरफोर्स या नेवी में, तो आप यहाँ पर अपने अकॉर्डिंग सेलेक्ट करोगे, अदरवाइज नो ऑप्शन को सेलेक्ट करोगे। स्पोर्ट कोटा से बिलोंग करते हो तो यस कर सकते हो, अदरवाइज नो ऑप्शन को सेलेक्ट करोगे। फिजिकली हैंडीकैप्ड पर्सन हो तो यस करोगे, अदरवाइज नो ऑप्शन को क्लिक करोगे। यहाँ पर आपको आधार कार्ड नंबर दे सकते हो, अगर आपके पास है तो दे दोगे, अदरवाइज इंपॉर्टेंट नहीं है। विजिबल आइडेंटिफिकेशन मार्क वन में आपका कोई भी बॉडी पर कोई कट मार्क है, कोई बर्न मार्क है, तो वो आप यहाँ पर फिल कर लेंगे। देन यहाँ पर सेकंड ऑप्शन भी मिल जाता है, आपका सेकंड भी कोई मार्क है तो वो आप यहाँ पर फिल कर सकते हो, अदरवाइज फर्स्ट ही इंपॉर्टेंट है, आपको यहीं पर फिल कर लेना है। देन अगर आप लोकल लैंग्वेज यानी झारखंड के जो भी लोकल लैंग्वेजेस हैं उससे अवगत हो तब आपको यहाँ पर यस करना है, यानी आपको इस ऑप्शन में यस ही करना होगा। नीचे आपको कम्युनिकेशन डिटेल फिल करना होगा, जिसमें आपको सबसे पहले परमानेंट एड्रेस फिल करना है। एड्रेस लाइन वन सेक्शन में आपको अपना पूरा पता फिल कर लेना है। यहाँ पर आपको पोस्ट ऑफिस फिल कर लोगे, यहाँ पर आप पुलिस स्टेशन जनरली फिल कर लोगे। देन आपको यहाँ पर विलेज सिटी, आपका जो भी नेम है विलेज का, सिटी का, वो आप यहाँ पर फिल कर लोगे। डिस्ट्रिक्ट आप यहाँ पर फिल कर लोगे एंड स्टेट आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर ऑप्शन की मदद से सेलेक्ट कर लेंगे। देन आपके एरिया का जो भी पिन कोड होगा वह पिन कोड आप यहाँ पर फिल करेंगे।
देन गाइस यहाँ पर जो भी आपने परमानेंट एड्रेस फिल किया है वही आपका प्रेजेंट एड्रेस यानी कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस भी है। तो आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा सेम एज परमानेंट एड्रेस, इस ऑप्शन पे टिक करोगे तो एज इट इज़ आपका डिटेल फिलअप हो जाएंगे। अदरवाइज आप इसे अनटिक रहने देंगे एंड अपने अकॉर्डिंग अपने प्रेजेंट एड्रेस को आप यहाँ पर फिल कर लेंगे। चलिए हमारा सेम है तो हम यहाँ पर same as it is fill up कर लेते हैं। नीचे आप देख सकते हो यहाँ पर आपको अपना प्रेजेंट मोबाइल नंबर देना होगा। मोबाइल नंबर एक्टिव होना चाहिए तो अपने मोबाइल नंबर आप यहाँ पर फिल करेंगे एंड इससे आप यहाँ पर कंफर्म कर लेंगे। And valid and active email ID आप इस बॉक्स में फिल करेंगे यूज़र नेम और डोमेन नेम के साथ में। देन अपने ईमेल आईडी को यहाँ पर आप कंफर्म कर लेंगे। नीचे आपको एजुकेशनल डिटेल देना होगा तो जिसमें आपको तीन डिटेल देनी है, मैट्रिक की, इंटर की और ग्रेजुएशन की। तो आप यहाँ पर फिल करेंगे। मैंने यहाँ पर डेमो के तौर पर कुछ डिटेल फिल की है, आप अपने अकॉर्डिंग रियल डिटेल यहाँ पर फिल करेंगे। जिसमें सबसे पहले आपको यहाँ पर देना होता है अपना स्कूल नेम, कॉलेज नेम या फिर इंस्टीट्यूशन नेम, तो वो आप यहाँ पर फिल करेंगे। याद रखोगे यहाँ पर नेम द स्कूल का फिल करने के साथ साथ आपको स्टेट भी फिल करना होगा, तो आप यहाँ पर फिल कर लेंगे। देन आपने किस बोर्ड, किस यूनिवर्सिटी से किया है तो आप यहाँ पर फिल कर लेंगे। जैसे कि टेंथ क्लास सीबीएसई से किए हो तो आप यहाँ सीबीएसई बोर्ड टाइप कर लोगे। देन ईयर ऑफ पासिंग आप यहाँ पर ऑप्शन की मदद से सेलेक्ट कर लेंगे एंड कितने परसेंटेज मार्क्स आए थे वो आप यहाँ पर जनरली टाइप कर सकते हैं। यहाँ पर सब्जेक्ट कुछ देने की आवश्यकता नहीं है तो इसलिए यहाँ पर इसे ब्लैंक कर दिया गया है। यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा इंटरमीडिएट, तो इंटरमीडिएट आपने किस कॉलेज से किया है, क्या बोर्ड है और आपने किस ईयर पास आउट किया है, आप यहाँ पर फिल कर लेंगे। कितने परसेंटेज मार्क्स थे वो आप यहाँ पर फिल कर लेंगे। एंड आपने साइंस से किया तो आप सिंपली लिख सकते हो इंटर फ्रॉम साइंस, तो आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर टाइप कर लोगे किस स्ट्रीम से आपने ट्वेल्थ क्लास पास आउट किया था। देन आप यहाँ पर ग्रेजुएशन डिटेल देने होंगे, तो ग्रेजुएशन किस कॉलेज से किया था, आपने किस बोर्ड से किया था, किस ईयर पास आउट थे और कितने परसेंटेज मार्क्स थे वो आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर टाइप कर लेंगे। एंड यहाँ पर आप टाइप करेंगे किस स्ट्रीम से आपने किया था। जनरली आपको यही तीन डिटेल देनी है एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में, तो आप अपने अकॉर्डिंग सही सही फिल करेंगे। देन सारी डिटेल को चेक करने के बाद नेक्स्ट ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। देन गाइज यहाँ पर आपका पेज प्रीव्यू ओपन हो जाएगा। जो भी डिटेल आपने फिल किए हैं सारे डिटेल आपको यहाँ देखने को मिल जाएंगे, तो आप अपने अकॉर्डिंग सारे डिटेल को एक बार अच्छे से चेक करेंगे। देन आपको यहाँ कैप्चा देखने को मिलेगा, एज इट इज इस ऑप्शन पे फिल करेंगे एंड यहाँ डिक्लेरेशन को टिक कर लेंगे एंड फाइनल सबमिट ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे। आपका रजिस्ट्रेशन यहाँ पर कंप्लीट हो जाएगा। आप यहाँ देख सकते हैं किस पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर रहे हो, साथ ही साथ रजिस्ट्रेशन नंबर आपको यहाँ देखने को मिल जाएगा। इस रजिस्ट्रेशन नंबर को आप कॉपी करके रख सकते हैं या फिर आप इसका एक स्क्रीनशॉट लेकर के रख लेंगे। यहाँ पर आने के बाद कंप्लीट प्रोसीजर हो जाने के बाद आप प्रोसीड ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। देन आपका यहाँ पर लॉगिन पेज ओपन हो जाएगा। जो भी रजिस्ट्रेशन नंबर आपने कॉपी किया था वो आप यहाँ पर टाइप करेंगे। डेट ऑफ बर्थ आप यहाँ पर टाइप करेंगे। कैप्चा आपको एज इट इज़ इस बॉक्स में फिल कर लेना है एंड लॉगिन ऑप्शन पर क्लिक करना है।
देन गाइज आपका पेज यहाँ पर लॉगिन हो जाएगा। आप यहाँ देख पाओगे कि कितने रुपए का आपको पेमेंट करना है और पेमेंट आप यहाँ पर देख सकते हो 24 से 48 घंटे के बाद ही आप यहाँ पर कर सकते हो। तो आप यहाँ पर 24 घंटे वेट करोगे, उसके बाद ही आप यहाँ पर पेमेंट कर सकते हो। देन आप अपने फ़ोटो सिग्नेचर अपलोड कर सकते हो, देन अपने एप्लीकेशन फॉर्म को प्रिंट कर सकते हो। तो इसके आगे के प्रोसीजर को मैं आपको अभी ही बता देता हूँ। बाकी जो है आप अपने तीन दिन के अंदर ही आप इस फॉर्म को कंप्लीट कर लोगे। चलिए पेमेंट करने के लिए आप जनरली पे नाउ ऑप्शन पर क्लिक करोगे, दोबारा लॉगिन करने के बाद में देन आप एसबीआई के ऑफिशियल वेबसाइट पर रिडायरेक्ट कर दी जाओगे। टर्म एंड कंडीशन आप यहाँ पर एक्सेप्ट करोगे एंड प्रोसीड ऑप्शन पर क्लिक करोगे। यहाँ पर आपको पेमेंट कैटेगरी देखने को मिल जाएगी। तो पेमेंट कैटेगरी में एक ऑप्शन मिल जाएगा JLACE 2022, इस ऑप्शन को क्लिक करोगे। यहाँ पर आपको एप्लीकेशन नंबर देना होगा, जो भी आपने वहाँ पर कॉपी किया था, जो मैंने आपको दिखाया था रजिस्ट्रेशन नंबर, वही आपका एप्लीकेशन नंबर भी होगा। तो वो आप यहाँ पर फिल करेंगे एंड सबमिट ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। 24 से 48 घंटे के बाद आप यहाँ पर इस प्रकार के प्रोसीजर को करोगे तो कुछ डिटेल आपके यहाँ पर फैच हो जाएंगे। आप यहाँ पर सारी डिटेल चेक कर लोगे। देन रिमार्क सेक्शन में जनरली टाइप करोगे payment for lab assistant. Then आपको यहाँ नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। यहाँ पर आपको अपना पूरा नेम फिल करना है। जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ होगा आप यहाँ कैलेंडर की मदद से ईजिली सेलेक्ट कर लीजिएगा। देन आपको अपना मोबाइल नंबर इस बॉक्स में फिल करना है, ईमेल आईडी फिल करना है, कैप्चा आपको एज इट इज़ इस बॉक्स में फिल करना है एंड डिटेल चेक करने के बाद सबमिट करना है। सबमिट करोगे तो आपका पेज प्रीव्यू कुछ इस प्रकार से ओपन हो जाएगा। आप यहाँ पर सारी डिटेल को फिर से एक बार चेक कर लोगे पेमेंट करने से पहले, देन कंफर्म करोगे। कंफर्म करने के बाद आप यहाँ पर पेज ओपन हो जाएगा। यह आपका पेमेंट गेटवे पेज है। यहाँ पर आप पेमेंट कर सकते हो ऑनलाइन नेट बैंकिंग से या फिर कार्ड पेमेंट भी कर सकते हो। यहाँ पर आपको यूपीआई पेमेंट भी मिल जाता है, तो आप अपने अकॉर्डिंग जो भी आप पेमेंट करना चाहते हो, मेथड यूज़ करना चाहते हो, कर सकते हो। सो गाइस डेबिट कार्ड से पेमेंट करने के लिए रुपए ऑप्शन पे क्लिक here ऑप्शन पर क्लिक करोगे, देन आपका पेज इस प्रकार से ओपन हो जाएगा। आप यहाँ पर कुछ बेसिक डिटेल फिल करेंगे, जिसमें कार्ड नंबर फिल करेंगे, एक्सपायरी डेट फिल करेंगे, कार्ड होल्डर नेम फिल करेंगे, सीवीवी नंबर फिल करेंगे and captcha as it is यहाँ पर फिल करने के बाद पे ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। ओटीपी यहाँ पर फिल करेंगे एंड मेक पेमेंट ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। आप यहाँ देख सकते हैं आपका पेमेंट सक्सेसफुल हो चुका है। आप यहाँ पर पेमेंट की रिसिप्ट भी डाउनलोड कर सकते हैं। इसके लिए click here for download PDF इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। आप इस पेज को ईजिली प्रिंट कर सकते हो प्रिंट ऑप्शन पर क्लिक करके। चलिए हम इसे अपने डेस्कटॉप, आप ही अपने मोबाइल या डेस्कटॉप में सेव करके इसे रख सकते हो। सो इस प्रकार से आप इस रिक्वायरमेंट के लिए पेमेंट कर सकते हो। यहाँ पर मैं आपको बता दूं, पेमेंट कर लेने के 24 घंटे के बाद अब आप यहाँ पर अपने फ़ोटो सिग्नेचर अपलोड करने के बाद एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हो। सो चलिए अब इसके 24 घंटे के बाद के प्रोसीजर बात करते हैं। तो इसके लिए आप यहाँ पर आओगे, फिर से इसी वेबसाइट पर लॉगिन ऑप्शन पर क्लिक करोगे एंड यहाँ पर लॉगिन अपने आईडी और अपने डेट ऑफ बर्थ फिल करने के बाद जब आप आईडी लॉगिन करोगे तो इस प्रकार से पेज आपका ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको फ़ोटो अपलोड करने हैं, यहाँ पर आपको सिग्नेचर अपलोड कर लेने हैं।
जो आप जनरली 10 के बी से 20 के बी के बीच में सिग्नेचर और 20 के बी से 50 के बी के बीच में फोटोग्राफ अपलोड करोगे। इसके लिए चूज़ फाइल ऑप्शन पर क्लिक करोगे एंड अपने फोटो अपलोड कर लोगे, अपलोड प्रोफाइल ऑप्शन पर क्लिक करोगे, ओके कर लोगे, आप यहाँ पर अपलोड कर पाओगे फोटो। ठीक इसी प्रकार से आप अपने सिग्नेचर को भी यहाँ पर अपलोड कर लोगे। चलिए हमने यहाँ दोनों अपलोड कर लिया। Then captcha आप एज it is fill करोगे and save and next option पर क्लिक करोगे। देन आप यहाँ देख सकते हैं आपका एप्लीकेशन सबमिट हो जाएगा, रजिस्ट्रेशन नंबर देखने को मिल जाएगा। सिंपली एप्लीकेशन प्रिंट इस ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे, आपका एप्लीकेशन पेज इस प्रकार से ओपन हो जाएगा। आप इस पेज को इजीली अपने मोबाइल या डेस्कटॉप में सेव करके रख सकते हो फ्यूचर रेफरेंस के लिए। सो गाइज इस प्रकार से Jharkhand Lab Assistant की तरफ से आने वाली इस लैब रिक्वायरमेंट के लिए आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो। आई होप इस वीडियो की मदद से मैंने आपको कंप्लीट जानकारी दे दी है। यदि आपको इस टॉपिक से रिलेटेड कोई भी कंफ्यूजन हो तो आप हमसे नीचे कमेंट करके पूछ सकते हो, जानकारी आपको जल्द से जल्द मिल जाएगी। सो वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करने के साथ साथ चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इसी प्रकार की इन्फॉर्मेशनल वीडियोस आपको समय समय पर मिलती रहेगी। सो चलिए आज तक के लिए इतना ही, मिलते हैं किसी और टॉपिक को लेकर नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद।